Hello students, I hope all students are fine. आज हम अपने चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। Wiz introduces computer. Now open page number six. ये हमारा पेज नंबर सिक्स है। Now read. Wiz enters his name on the computer. Wiz जो है computer पे अपना नेम लिख रहा है, टाइप कर रहा है। ही इंटर्स हिज एज और अपनी एज भी इंटर की है। देखें, ही पेस्ट हिज फोटोग्राफ, अपनी फोटोग्राफ भी पेस्ट की है। His name, age and photograph are data. He has entered into the computer. अपनी फोटोग्राफ, नेम और एज विज ने जो है इंटर की है computer में। The computer remembers the data for him. Computer जो है रिमेंबर रखेगा, याद रखेगा विज का डेटा, क्योंकि विज अपना डेटा जो है सेव करेगा computer में। इस वजह से विज को ये विज का जो डेटा है वो computer को याद रहेगा। अब हम ये एक्टिविटी करेंगे। Something belonging to me is, क्या कहलाती है जो हम, जो चीज़ हमसे बिलोंग करती है? हमारा डेटा, जैसे हमारा नाम, हमारी फ़ोटोग्राफ, हमारी एज, ये सब क्या है? हमारा डेटा है। तो इस ब्लैंक के अंदर आप लोग लिखेंगे data. To keep in my memory is to, जो चीज़ हमारी मेमोरी में हम याद रखते हैं, याद करते हैं, या फिर तो वो हमारा क्या कहलाती है, या हमारी क्या कहलाती है? याददाश्त कहलाती है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ? रिमेंबर्स, याद रखना, ठीक है। Now come to page number seven. Data can be words, numbers और पिक्चर। हमारा डेटा वर्ड्स पे हो सकता है, नंबर पे हो सकता है और पिक्चर पे हो सकता है। Enter data, write your name and age on the computer, paste your photograph. अब आपने इस एक्टिविटी में क्या करना है? फर्स्टली ये आपका जो है होमवर्क है, ठीक है। अब आपने अपनी बुक के अंदर, यानी ये computer बना हुआ है, इसमें आपने अपनी पिक्चर जो है, अपनी फ़ोटोग्राफ पेस्ट करनी है। देन यहाँ अपना नेम लिखना है, फिर अपनी जो है एज लिखनी है, ठीक है। तो आपका ये विज की तरह एक डेटा हो जाएगा। It's your homework. Now open page number eight. Read this. Computers are used everywhere in schools, office and at home. Computer जो है हमारे स्कूल्स में यूज़ होता है, ऑफिस में यूज़ होता है, एट होम यानी घर में भी यूज़ होता है, हर जगह computer अब यूज़ होता है। They have become a very important part of our lives. ये हमारी लाइफ का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, एक ख़ास हिस्सा है, क्योंकि computer अब हर जगह मौजूद है ना, हर जगह यूज़ होता है, ज़रूरी हो गया है। How many computers can you find? Write the correct number in the box.
Where are they being being used? Look at the pictures and write the correct answer. अब इन पिक्चर हमें बहुत सारी यहाँ पिक्चर्स दी हुई हैं हमारी बुक में, देखें इस तरह से, ठीक है। अब हमने देखना है और बताना है कि कहाँ कहाँ computer जो है यूज़ होता है और हमने इसको करेक्ट भी करना है। किस तरीके से कि हमने इन डायग्राम्स में देख के बताना है कि ये पिक्चर के अंदर ये घर है या स्कूल है, ऑफिस है या कोई शॉप है, कोई मार्ट है। इस तरह से हमने बताना भी है और टिक भी करना है और राइट भी करना है ब्लैंक में, ठीक है। ये मैं आपको एक करके बता रही हूँ, देखें इस तरीके से। अब यहाँ स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और ये जो है कंप्यूटर्स है, ठीक है। अब देखें यहाँ चार्ट भी है, तो आप बता सकते हैं कि ये स्कूल है या होम है, बताएं। स्कूल है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, स्कूल, यहाँ आप लिखेंगे स्कूल। और हमने ये भी बताना है कि इधर कितने computer मौजूद हैं, कितने computer हैं, एक दो तीन, ठीक है। तो यहाँ थ्री कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, वन टू थ्री। तो हम यहाँ लिखेंगे बॉक्स के अंदर थ्री कंप्यूटर्स मौजूद हैं। अब आप लोग पेज नंबर नाइन पे आ जाएं। अब आपने ये बताना है, इस पेज पे ये आपको डायग्राम दिख रही है, पिक्चर दिख रही है, ये computer है, computer लैब है या हॉस्पिटल है। देखें ये जो मैन है इन्होंने कोट पहना हुआ है, ठीक है, तो ये मेडिकल कोट है, ठीक है। तो अब आपको ये क्या लग रहा है, ये computer लैब है या हॉस्पिटल है? हॉस्पिटल है, ठीक है, राइट here hospital. And आपने बताना है कि यहाँ कितने computer नज़र आ रहे हैं। अभी एक नज़र आ रहा है तो आपने लिखना है वन ना। अब ये बाकी सारा जो आपको है यह होमवर्क है, ठीक है। आपने इधर बताना है कि ये ऑफिस है या होम है, आपने टिक करना है या ऑफिस लिखना है, और यहाँ फिर बताना है कि आपने कितने कंप्यूटर्स हैं, इस बॉक्स में नंबर लिखने हैं। इसी तरह ये रेस्टोरेंट है या सुपर मार्ट है, तो ये सुपर मार्ट है ना, तो आपने इसी तरह यहाँ टिक करना है, यहाँ सुपर मार्ट लिखना है और बताना है कि कितने कंप्यूटर्स हैं। तो यहाँ वन और टू, तो टू हैं तो यहाँ टू लिखेंगे। इसी तरह स्कूल है या टिकट काउंटर है, ये आपको क्या नज़र आ रहा है, टिकट काउंटर, तो आपने जस्ट टिकट काउंटर पे टिक करना है और फिर यहाँ टिकट काउंटर की स्पेलिंग लिखनी है और आपने बताना है कि यहाँ कितने कंप्यूटर्स हैं, इनके नंबर्स यहाँ बॉक्स में लिखने हैं। It's your homework. अब आपने ये होमवर्क डन करना है। हमारा चैप्टर वन कंप्लीट हो चुका है। Now see you soon. अल्लाह हाफिज़।